हाई अवरिवान आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में हम आप सभी के लिए लेके आ हैं एंट ये यूजी सेन्ट जून 2023 के एक्जैम का ऑफिसियल कट आफ एंड सब्जेक्ट आपका संस्कृत जिसका पेपर कोड है 025 तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जून 2023 का जो एक्जैम हुगा है नेट का उसमें कितने percent पे यानि कितने marks पे नेट बच्चोंने क्वालिफाय किया और कितने marks पे या कंजा परसेंट पे बच्चों का जैरख गया है और आगे आने वाले परिछाओं में रणनित के लिए इन कटाफ का बच्चे इस्तेमाल कर सकते हैं सही उदिख सकते हैं अब देखा जाए तो सिर्फ नेट का एक्जाइम कितने मार्क्स पे बच्चों ने क्वालिफाई किया है तो देखिए कटाफ गया है आपके अशिस्टेंट प्रोफेसर का नेट का 190 अनुसर क्टेगरी का 190 मार्क्स कटाफ गया है अनुसर क्टेगरी का यानि 63.33% ऑके तो बच्चों का नेट क्वालिफाई हुआ है EWS के बात किया जाए तो 174 एक सब चौहत्तर नंबर पर एड़वलू एस कैटेगरी के बच्चों का नेट क्वालिफाई हुआ है एंड परसेंट में इसको देखेंगे तो 58 परसेंट यानि 272 यानि की 57.33 ओके 272 मार्क्स कटाफ गया है और देखा जाए तो परसेंट में इसका कटाफ गया है से एसी काटेगरी की बात किया जाए तो 164 यानि की 54.66 ऑकेशेंट काटाफ गया है से कटेगरी का और के बाद किया चाहिए तो 146 यानि 48.66 परसेंट कट आफ गया है आपके एस्टी कटेगरी का अउनली असिस्टेंट प्रोफेसर यानि निट का ओके इसके अलों आप बहुत सारे सब कटेगरी है पीड़ डी की आप देख सकते हैं कितने स्कोर पे आपका निट क्वालिफाई तो on reserve category का 212, okay 70.66 यानि 70.66% cutoff गया है on reserve category का EWS की बात किया जाया तो 204, यानि 68%68 परसेंट बच्चो का cutoff किया है जैरफ का EWS category का OBC की बात किया जाया तो 200 marks, okay यानि कि 60.66 अपका cutoff गया है ज्यारफ का OBC का ST की बात किया जाए तो 188 मार्क्स पे आपका ज्यारफ क्वालिफाई बच्चों ने किया है यानि 62.66 62.66 परसेंट गया है आपका कट अफ और ST की बात किया जाए 282 ओके तो 60.66 60.66 परसेंट गया है आपका ST काटेगरी का ज्यारफ का कट अफ और इसके अलावाँ आप देख सकते हैं P.W.D की केटेगरी वाइस कितना मार्क्स पे ज्यारफ हुआ है कितने परसेंट पे बच्चों का ज्यारफ हुआ है तो आज की वीडियो इतना ही इससे जोड़ो कोई भी कोशन पूछान पूछ सकते हैं और जब तक नेक्स वीडियो नेक्स अब बेट नहीं लाते हैं स्क्स अर आपकारी महुत बहुत सुकुर